इस सेक्शन के अंदर हम अपने यूआई के लास्ट एलिमेंट को कॉल करेंगे जो कि कहलाएगा कार्ड। इससे पहले हमने बटन एंड इनपुट से रिलेटेड डेटा को कंसीडर आउट किया था, तो अगर आपने दोनों वीडियोस को चेकआउट नहीं किया है तो उन्हें सबसे पहले जल्दी से चेकआउट कर लीजिए। अच्छा, इस कार्ड सेक्शन को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंटली हमें बनाना है अपने विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर, क्योंकि अगर हम ये सेक्शन कंपाइल्ड आउट नहीं करते तो हमारे feature and mega sections work नहीं करते। तो हम सबसे पहले इस सेक्शन को यहाँ पे वर्क करवा लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम इंपोर्ट कराएंगे। आप इंपोर्ट स्टैटिक के थ्रू भी करा सकते हैं एंड विदाउट स्टैटिक भी करा सकते हैं। सबसे पहले रिएक्ट को इंपोर्ट कराएंगे। रिएक्ट को कहाँ से इंपोर्ट कराते हैं हम? रिएक्ट से इंपोर्ट कराते हैं। तो सिंपली इसको सबसे पहले रिएक्ट से इंपोर्ट करा देंगे। इसके बाद हम अपने सी एन को इंपोर्ट कराएंगे जो कि हमने अपने यूटिल्स में प्रोवाइड आउट किया था। तो सबसे पहले सी एन को कॉल कीजिए। सी एन आपने कहाँ से कंसीडर कराना उसका पाथ दीजिए। तो आप डबल बैक स्लैश लगाइए। डबल बैक स्लैश लगाने के बाद ये हमें कहाँ से चाहिए? लिब से चाहिए। अभी जब मैंने डबल बैक स्लैश लगाई, यू कैन इजीली सी के लिब नहीं आ रहा, तो मैं एक बार और डबल बैक स्लैश लगाऊंगी ताकि लिब जो है वो मेरे पास आ जाए। अब लिब से मुझे क्या चीज़ चाहिए? यूटिल्स डॉट टी एस एक्स, तो हम इसको यहाँ से कंसीडर कर लेंगे। इसके बाद एक कांस्टेंट बनाएंगे, उस कांस्टेंट को कार्ड का नाम असाइन करेंगे। कार्ड क्या होगा? बेसिकली ये रिएक्ट का कंपोनेंट होगा जो कि हमारे पास फॉरवर्ड रेफरेंस में काम कर रहा होगा। जब ये फॉरवर्ड रेफरेंस में काम कर रहा होगा तो हमने यहाँ पे क्या करना होगा, एच टी एम एल के एलिमेंट्स देने होंगे। तो हम यहाँ पे H T M L div element को सबसे पहले कॉल करेंगे। ये एट्रीब्यूट प्रॉपर्टी होती है जो कि मैनिपुलेट करती है डिफरेंट टाइप के एलिमेंट्स को। इसके आखिर में आप कॉमा का यूज करेंगे। देन हम यहाँ पे अपने रिएक्ट H T M L attributes को कॉल करेंगे, तो इसके लिए हम सिंपल रिएक्ट का यूज करेंगे। एंड देन यहाँ पे हम रिएक्ट H T M L attributes को कॉल करना चाहते हैं ना, ठीक है। तो हम एच टी एम एल लिखेंगे और आगे हम क्या लिखेंगे, आगे हम लिखेंगे एट्रीब्यूट्स। अच्छा, इसके बीच में ना डॉट आता है इसलिए जो है वो कंपाइल नहीं हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ये हमारा सही हो जाएगा। ये हो गया एच टी एम एल और यहाँ पे हो गया मेरा एट्रीब्यूट्स, ठीक है। एट्रीब्यूट्स हमने कर लिए। इसके अंदर हमने क्या चीज़ कॉल करनी होगी, इसके अंदर हम H T M L div element को कॉल करेंगे। तो मैं यहाँ पे एच टी एम एल को कॉल कर लेती हूँ। इसके साथ साथ हमने डिव एलिमेंट को कॉल करना है, तो सिंपल मैंने इसे यहाँ पे कॉल कर लिया। इस तरीके से क्या होगा कि मेरा आ, ये जो पोर्शन होगा यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे जो मैंने एलिमेंट को कॉल्ड आउट किया है इसको हम फर्दर आगे के अपने वीडियोस के अंदर चेक कर लेंगे, ठीक है। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, हमने यहाँ पे ब्रैकेट का यूज करना है। अच्छा, सबसे पहली चीज़ ये कि हमने H T M L attribute जो यूज़ किए ना, मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देती हूँ ताकि अभी हमें प्रॉब्लम नहीं आए। ये क्यों एरर आ रहा है, ये बोल रहा है कि ये एक्सपोर्ट मेंबर तो हुआ हुआ है लेकिन हमने जो है वो इसके अंदर आ, क्या कहते हैं, क्या किया हुआ है, आ, हमने जो है वो इसमें स्पेलिंग मिस्टेक की हुई है, क्योंकि मैंने लिखा है यहाँ पे क्या चीज़ लिखी लिखी है H T M L attributes, ठीक है, लेकिन स्पेलिंग तो ठीक लग रही है प्रॉपरली, लेकिन फिर भी जो है ये एरर दे रहा है।
H T M L attribute से रिलेटेड कोई फिक्स करने में कुछ कह तो नहीं रहा, और ये है भी सेम एलिमेंट की मेरे पास यहाँ पे स्पेलिंग तो कोई फ़र्क नहीं है, चलें कोई बात नहीं। ब्रैकेट्स का यूज़ करते हैं। ब्रैकेट्स का यूज़ करते हुए हम क्या करेंगे, सिंपल चीज़ों को कॉल करते हैं। जैसे जो है वो मैं वैल्यू असाइन करूँगी तो होप्स ये यहाँ पे वर्क कर रही है। टेलविंड सी एस से क्लास नेम देंगे, रेस पैरामीटर्स के साथ प्रॉप्स हमने जो है वो डिफाइन किए हैं हमेशा, तो उन प्रॉप्स को हम डिफाइन करेंगे। एक्चुअली ये बहुत लंबी वीडियो हो गई है इस dynamic blog से रिलेटेड, लेकिन ये सारी चीज़ें जो हैं वो रेफरेंस करके बताना ज़रूरी है, अदरवाइज हमारे पास क्या होगा, यहाँ पे बहुत सारे एरर्स जनरेट होंगे एंड एरर्स जनरेट होने की वजह से क्या होगा कि हमारा कोई इंटरफेस वर्क नहीं करेगा। तो सारी चीज़ें जो हैं वो एक एक करके डिफाइन हमें करनी पड़ेगी। अब हम अपना डिव डिफाइन करेंगे। अपने डिव को डिफाइन करते हुए क्या करेंगे, इसके अंदर डिफरेंट टाइप की चीज़ों को हम अलॉट कर देंगे। अच्छा मैं एक काम करती हूँ, डिव ना डायरेक्टली क्लोज करती हूँ। हम यहाँ पे ऐसे डिव क्लोज नहीं करते, हम डायरेक्ट बैक स्लैश लगा के डिव क्लोज करते हैं। ठीक है, डिव में जाते हैं, डिव में क्या चीज़ देते हैं, सबसे पहले रेफरेंस देते हैं। आपने रेफरेंस देना है। रेफरेंस जो होगा वो बेसिकली क्या होगा, ये इसकी वैल्यू हम अपने रेफरेंस से लेंगे जो कि हम ऑलरेडी इनपुट में प्रोवाइड करके आए हैं। इसके बाद मुझे यहाँ पे क्लास नेम देना है। क्लास नेम मेरा जो है वो बेसिकली क्या होगा, यहाँ पे सी एन होगा, तो हमने जो है वो सी एन की प्रॉपर्टी यहाँ पे असाइन कर देनी है। सी एन की प्रॉपर्टी के अंदर हम क्या करेंगे, आ, अपना क्लास नेम जो है वो असाइन कर देंगे। तो हम सिंपली यहाँ पे क्लास नेम लिख देते हैं ताकि ये वैल्यू मुझे प्रोवाइड करे, और क्लास नेम के अंदर क्या होगी, वैल्यू मुझे देनी होगी। तो वैल्यू जो है वो मैं इसके ऊपर दे दूंगी, जैसे मैं यहाँ पे दे देती हूँ राउंडेड होना चाहिए। आ, ये मेरे पास कार्ड साइज का एक्सेल रख लेते हैं, बॉर्डर लगा लेते हैं। सिंपल सा कार्ड होता है ना जिससे कार्ड बनता है, ठीक है, वैसे ही बना रहे हैं। बैकग्राउंड हम इसका कार्ड के अपने एलिमेंट से ले लेंगे, साथ में हम टेक्स्ट ले लेते हैं, इसको कार्ड से ले लेते हैं, और ये हमने इनपुट में दिया था फोरग्राउंड में, तो मैं वहां से इसको कॉल कर लेती हूँ। उसके साथ साथ हल्का सा शेडो जो है वो प्रोवाइड कर देते हैं। तो यहाँ तक क्या होगा कि ये हमारे पास कंप्लीट हो जाएगा। अभी एरर आ रहा है तो एरर का कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्यों? क्योंकि हमने कार्ड ने क्लास नेम तो दे दिया, प्रॉप्स भी तो देने होंगे ना, तो प्रॉप्स को हम यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपल डिफाइन करेंगे। तो थ्री डॉट्स लगाएंगे, प्रॉप्स को कॉल कर लेंगे, तो यहाँ पे हमारे प्रॉप्स कॉल्ड हो जाएंगे। अभी यहाँ पे एरर्स आएंगे आपके पास चीज़ों की, क्यों? क्योंकि हमने चीज़ें अभी डिफाइन की हैं लेकिन इनकी वैल्यूज़ जो हैं वो अभी नहीं दी। तो अब हम यहाँ पे सिंपल कार्ड डॉट डिस्प्ले करा लेते हैं। कार्ड डॉट डिस्प्ले नेम आपको याद होगा कि हम इनपुट एलिमेंट में प्रोवाइड करके आए, तो डिस्प्ले नेम क्या होगा मेरे पास, वो होगा कार्ड, जो कि अभी मैं असाइन कर रही हूँ। इसके बाद मैं कांस्टेंट और बनाऊंगी और इसको यहाँ पे कार्ड हेडर का नाम दूंगी। अब मैंने इसको कार्ड हेडर का नाम क्यों दिया है? कार्ड हेडर का नाम मैंने इसलिए दिया है क्योंकि इसके अंदर भी मैं सारी वैल्यूज असाइन करूंगी। अब इस कार्ड हेडर के अंदर जो है हम अगेन रिएक्ट को कॉल करेंगे और रिएक्ट के साथ हमने कौन सा मेथड यूज करना होता है, फॉरवर्ड रेफरेंस का। ये भी सेम उसी तरीके से बनेगा जैसे हमने पहला वाला कार्ड बनाया था, और उसी तरीके से हम एलिमेंट यहाँ पे भी डिफाइन करेंगे। तो यहाँ पे भी एच टी एम एल डिव एलिमेंट को कॉल करेंगे, आखिर में ब्रैकेट कॉमा लगाएंगे। इसके बाद हमने रिएक्ट को कॉल करना है, देन डैश डॉट लगा के H T M L attributes call करेंगे और इसके अंदर अगेन हम जो है वो अपने एच टी एम एल के जो हमारे एलिमेंट्स हैं डिव के उनको कॉल कर लेंगे, ठीक है। तो H T M L div element को मैंने अगेन यहाँ पे कॉल कर लिया, तो दोनों चीज़ें मेरी कंपाइल हो गई। अच्छा, यहाँ पे जो H T M L div element है मैंने पहले भी रिमूव किया था, अभी भी मैं सिंपल क्या करूँगी, रिमूव करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको रिमूव कर दिया। इसके बाद हमने क्या करना है, इसके बाद हमने अगेन सेम ड्यूल ब्रैकेट्स लगाए थे, देन मैंने कर्ली ब्रैकेट लगाया था। कर्ली ब्रैकेट लगा के मैंने यहाँ पे फिर अभी जो प्रोसेस पूरा लिखा था ना उसको दोबारा से रिपीट करेंगे। तो मैं जल्दी से लिख देती हूँ। क्लास नेम को कंपाइल करेंगे, रेस्ट पैरामीटर्स के साथ जो है वो प्रॉप्स को हम कॉल कर लेंगे। प्रॉप्स को कॉल करने के बाद हमने क्या करना होगा, यहाँ पे सिंपल हमने इसका रेफरेंस देना होगा। रेफरेंस देते हुए एरो फंक्शन का यूज़ करेंगे। एरो फंक्शन का यूज़ करके ब्रैकेट्स लगा के हम इसके अंदर अपने डिव को कंपाइल करेंगे और डिव मैंने सिंगल बंद किया था। अब इस डिव के अंदर क्या होगा, इस डिव के अंदर भी रेफरेंस आएगी। रेफरेंस जो थी वो मेरी रेफ के बराबर होगी यहाँ पे। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम क्लास नेम की प्रॉपर्टी असाइन करेंगे। क्लास नेम की प्रॉपर्टी असाइन करने के लिए हम सिंपल इसको टेम्पलेट लिटरल्स में या ब्रैकेट में डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो हम ब्रैकेट्स लेते हैं। ब्रैकेट्स में मैं सबसे पहले सी एन को कॉल करती हूँ, सी एन के बाद हम ब्रैकेट लगाएंगे। देन मैं यहाँ पे प्रॉपर्टी देती हूँ, जैसे कि हम फ्लेक्स दे देते हैं, कार्ड को फ्लेक्स कॉलम वाइज कर लेते हैं। कार्ड के बीच में स्पेस जाना चाहिए तो वाई एक्सिस का स्पेस जाएगा और 1.5 स्पेस दे देते हैं। पैडिंग कार्ड की हम 6 प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। यहाँ तक डिटेल हो गई। यहाँ तक डिटेल होने के बाद क्लास नेम आपने कॉल कर लेना है, जो कि अभी हमने ऊपर डिफाइन किया था। जब आपने ये डिफाइन कर दिया तो अब आपको क्या करना होगा, प्रॉप्स भी डिफाइन करने होंगे। तो हम जल्दी से यहाँ पे प्रॉप्स भी डिफाइन कर लेते हैं। तो यहाँ तक हमारा जो कोड होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। और लास्ट में हमने क्या करना होगा, हमने कार्ड हेडर को कॉल करना होगा और इसको भी हमने डिस्प्ले नेम की प्रॉपर्टी देनी होगी। और डिस्प्ले नेम की प्रॉपर्टी देके इसका भी आपको नाम दे दें, तो मैं सिंपल कार्ड हेडर ही इसका नाम डिफाइन कर देती हूँ। तो जिस तरीके से हमने यहाँ पे कार्ड हेडर डिफाइन किया, अब उसी तरीके से हमें क्या करना होगा, उसी तरीके से अब हमें कार्ड टाइटल यहाँ पे डिफाइन करना होगा। सेम पूरा प्रोसेस रहेगा उसके लिए भी। तो अब हम एक कांस्टेंट बनाते हैं, इसका नाम रखेंगे कार्ड टाइटल। कार्ड टाइटल भी क्या होगा, सेम उसी तरीके से हमारे पास वर्क करेगा, बस सिर्फ इसकी जो हमारी क्या होगी, अ, थोड़ी सी टेलविंड सी एस एस है ना, वो मुझे सब जगह पे चेंज करनी होगी, ठीक है। तो हम उसके लिए यहाँ पर थोड़ी सी वर्किंग कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ जो है वो हम क्रॉस चेक करते हैं।
ठीक है, कार्ड हेडर है मेरे पास और, अम, कार्ड क्या है मेरे पास, कांस्टेंट, तो दोनों में H T M L attributes use कर रहे हैं। ठीक है, तो हेडर में हेडर एट्रीब्यूट्स यूज कर लेते हैं ताकि ये इससे थोड़ा सा अलग जो है वो मेरे पास हो जाए। ठीक है, कार्ड टाइटल का यूज किया हमने, रिएक्ट का यूज किया, फॉरवर्ड रेफरेंस का यूज करते हुए हम यहाँ पे H T M L paragraph tag को यूज करते हैं। ठीक है, अच्छा मेरे से गलती हुई है, यहाँ पर आ गए, रेफरेंस के बाद ये वाला ब्रैकेट लगता है, इस ब्रैकेट के बाद हमने क्या करना होगा, simple H T M L paragraph element को कॉल कर लिया। ठीक है, H T M L paragraph element को कॉल किया, इसके अंदर हम अगेन, अ, जो है वो रिएक्ट का यूज़ करेंगे। रिएक्ट में हम एच टी एम एल के जो हमारे एट्रीब्यूट्स हैं उनको कॉल कर लेंगे और सिंपल एच टी एम एल, अ, के जो हमारे हेडिंग एलिमेंट्स हैं हमने उनको कॉल आउट कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पे मेरी हेडिंग एलिमेंट्स भी आ गए। Last but not the least अब क्या करना होगा, अब सिंपल सा एक काम और करेंगे, वो ये करेंगे कि इसके अंदर अपनी डिटेल्स प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, तो हम यहाँ पे आ गए। यहाँ पे आने के बाद मैंने आपको बताया कि हम ड्यूल ब्रैकेट्स का यूज़ करेंगे, कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करेंगे, क्लास नेम इसमें असाइन करेंगे। क्यों? क्योंकि मुझे हर बार ये असाइन क्यों करना पड़ रहा है, क्योंकि बार बार जो है जब मैं वो कर रही हूँ अपना dynamic routing, तो dynamic routing की वजह से बार बार इन चीज़ों को मुझे डिफाइन करना पड़ा। अगर हम dynamic routing नहीं कर रहे होते तो ये क्वाइट इजी होता हमारे लिए करना, लेकिन dynamic routing की वजह से ये चीज़ हमारी थोड़ी सी डिफ्रेंशिएट हो रही है और इसी वजह से हमारी जो वीडियो भी है वो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो रही है। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, अभी तक हम पैराग्राफ दे रहे थे, अब एक एच थ्री की हेडिंग दे लेते हैं और इस एच थ्री की हेडिंग को क्या करेंगे, इसको ऐसे क्लोज करते हैं ताकि हम हेडिंग दे रहे हैं ना तो हेडिंग टैग में रख लें। इसमें भी सेम वही चीज़, अ, जो है हम डिफाइन करेंगे जैसे हम भी करते आ रहे थे। हमने रेफरेंस दिया, रेफरेंस किस चीज़ के अकॉर्डिंगली था, वो रेफरेंस के अकॉर्डिंगली था। इसके बाद हमने क्या देना होता है, हमने क्लास नेम देनी होती है। क्लास नेम अगेन जो है वो हम यहाँ पे ब्रैकेट्स में प्रोवाइड करते हैं। ब्रैकेट्स में मैं सी एन का यूज़ करती हूँ, ब्रैकेट्स लगाएंगे। फाउंट का हम इसमें, अ, जो है वो सेमी बोल्ड सा टाइटल दे लेते हैं। इसके बाद इसकी जो पोजीशन लीडिंग है वो हम नन दे देते हैं। ट्रैकिंग हम इसकी यहाँ पे दे देते हैं, कितनी दे देते हैं, ट्रैकिंग दे देते हैं टाइट। ठीक है, टाइट से क्या होगा, बिल्कुल मिल के ना एक दूसरे के साथ एलिमेंट रहेंगे और लास्ट में क्लास नेम हम अगेन यूज कर देंगे। अब इसको भी थोड़ा सा ठीक करना पड़ेगा, इसके लिए क्या करना है, ब्रैकेट्स का यूज करना है और ब्रैकेट्स में किसको कॉल करना है, हमारे बाकी के प्रॉप्स को। तो यहाँ तक ये जो होगा ये भी हमारे पास कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद इसको एक नाम देते हैं जो कि कहलाएगा कार्ड टाइटल और इसमें क्या करेंगे, डिस्प्ले नेम करा देंगे और इसका डिस्प्ले नेम क्या रहेगा, ये रहेगा कार्ड टाइटल। ठीक है, यहाँ तक हमारे पास कार्ड टाइटल भी हो गया। अब कार्ड में और क्या चीज़ होती है, वो होती है हमारी डिस्क्रिप्शन। तो हम कार्ड के लिए, अ, डिस्क्रिप्टिव एलिमेंट भी यूज कर सकते हैं। अच्छा, डिस्क्रिप्टिव एलिमेंट भी सेम इसी तरीके से रहेगा, तो अगर आप चाहें तो कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, अदरवाइज, अ, आप इसको जो है वो अम, थोड़ा सा चेंज भी कर सकते हैं। तो हम एक आसान काम करते हैं, हम क्या करते हैं, हम कार्ड हेडर से लेके लास्ट तक सारा कंटेंट जो है वो कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद मैं इसको सिंपल पेस्ट करती हूँ। अब हम यहाँ पे ना चीज़ें चेंज करेंगे। जैसे मेरा कार्ड हेडर यहाँ पे लिखा हुआ है तो कार्ड हेडर की जगह मैं यहाँ पे लिख दूंगी, अ, कार्ड डिस्क्रिप्शन, ठीक है ना। अच्छा, मेरे ख्याल है मैंने ना एक गलती और की है, ये कांस्टेंट भी होना चाहिए। ऊपर भी मेरे ख्याल है मैंने इसको कांस्टेंट नहीं बनाया था, है ना। तो कार्ड में भी हम इसको क्या बनाएंगे, हम इसको कांस्टेंट बना देंगे ताकि ये हमारे पास कांस्टेंट होकर, अम, वर्क करने लग जाए। अच्छा, कांस्टेंट यहाँ नहीं आना था, कार्ड टाइटल के साथ कांस्टेंट लिखा है, ठीक है, कांस्टेंट हो गया। और इसको क्या कहेंगे, इसकी नीड नहीं है हमें, हमने सिर्फ ये कांस्टेंट लिया। कांस्टेंट के बाद मुझे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन देनी है और बाकी चीज़ें इसी तरीके से रहेंगी। इसमें भी हम H T M L paragraph element use करेंगे, react dot H T M L attributes को, अ, हेडिंग टैग की जगह यहाँ पे क्या करेंगे, पैराग्राफ टैग यूज कर लेंगे। हेडिंग की जगह यहाँ पे पैराग्राफ यूज कर देंगे, ठीक है। पैराग्राफ हो गया हमारे पास यहाँ पे यूज। बाकी क्लास नेम प्रॉप्स हमारे इसी तरीके से रहेंगे, रेफरेंस ऐसे ही रखेंगे। और पैराग्राफ है तो आप एच थ्री की जगह सिंपल क्या करें, यहाँ पे पी कर दें ताकि ये पैराग्राफ टैग में आ जाए, ठीक है। Last but not the least आपने क्या करना होगा, यहाँ पे हमने इसको, आ, डिस्क्रिप्शन देनी होगी तो हम डिस्क्रिप्शन दे देंगे। और यहाँ पे भी कार्ड टाइटल की जगह हमने क्या लिखना होगा, डिस्क्रिप्शन लिखना होगा, तो इसको भी हम लास्ट में डिस्क्रिप्शन दे देंगे। मैं एक बार सिंपली डिस्क्रिप्शन का कोड दिखा देती हूँ ताकि किसी को अगर प्रॉब्लम हो तो वो देखकर यहाँ से आसानी से लिख ले। इसके बाद हमारे पास आखिरी चीज़ होगी कार्ड का कंटेंट। हम कार्ड का कंटेंट लिखेंगे और यहाँ पे आखिर में सारी चीज़ों को एक्सपोर्ट करेंगे। अभी एच टी एम एल के जितने एलिमेंट आ रहे हैं ना एरर में, वो इसलिए आ रहे हैं कि हमने कुछ भी एक्सपोर्ट नहीं कराया हुआ। तो अगर हम एक्सपोर्ट करा लेंगे तो सारी चीज़ें क्या होंगी, हमारी ठीक हो जाएंगी। तो अब हमने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन तक हमारी जितनी चीज़ें थी उनको मेंशन कर दिया। अच्छा, डिस्क्रिप्शन में हम थोड़ी सी चीज़ों की जो है वो एडिशन कर सकते हैं। थोड़ी सी चीज़ों का एडिशन करके हम क्या कर सकते हैं, हम इसको थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। जैसे मुझे, अ, लगता है कि डिस्क्रिप्शन में जो है वो हमें थोड़ी सी टेलविंड सी एस एस बदलनी चाहिए, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में थोड़ी सी टेलविंड सी एस एस बदलते हैं, सी एन को वैसे ही रखते हैं, डिस्क्रिप्शन का टेक्स्ट हम स्मॉल कर देते हैं, टेक्स्ट को हम म्यूटेड करा देते हैं और हम इसको फोरग्राउंड करा देते हैं ताकि ये थोड़ा सा जो है वो स्लाइटली अच्छा लगे। तो इस तरीके से आपका जो, अ, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन एलिमेंट होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। आखिर में हमें सिर्फ कार्ड का कंटेंट यहाँ पे जनरेट करना है, तो उसको मैं लिख लेती हूँ क्योंकि मुझे लगता है कॉपी पेस्ट करने में जो है वो चीज़ें काफ़ी प्रॉब्लमेटिक क्रिएट करी हैं, तो उससे अच्छा है कि हम यहाँ पे सिंपल इसी चीज़ को टाइप कर लें। आप अच्छा, आप जब बनाएंगे तो आप अगर चाहें तो आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, कोई एज सच इशू जो है वो हमारे पास नहीं है कॉपी पेस्ट करने से रिलेटेड भी, ठीक है। ये हमारे पास क्या बनेगा, ये हमारे पास बनेगा H T M L div element. तो हम इसको H T M L div element बना लेते हैं। H T M L div element बनाते हुए हमने क्या करना होगा, कार्ड कंटेंट को इसमें हम रिएक्ट का यूज़ करेंगे, एच टी एम एल के जो हमारे एट्रीब्यूट हैं हम उनका यूज़ करेंगे इसके अंदर, और साथ में क्या करेंगे, इसमें भी हम H T M L, div element को कॉल कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमने H T M L div element को कॉल कर लिया, ठीक है। इस तरीके से कॉल करने के बाद आपने सिंपल काम क्या करना है, आपने सिंपल काम ये करना है कि आपने ब्रैकेट्स लगाने हैं दो, देन आपने कर्ली ब्रैकेट्स लगाने हैं। इसके अंदर हम अपना क्लास नेम डिफाइन करते हैं और क्लास नेम के साथ साथ हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम थ्री डॉट्स लगा के अपने प्रॉप्स को डिफाइन करते हैं। सेम चीज़ है, आपने घुमा घुमा के सेम वही एक काम करना है जो हम अब तक करते आ रहे हैं, उसी तरीके से और उसी पूरी चीज़ को आपने रिपीट करना है। बस last but not the least अब हम क्या करेंगे, कांस्टेंट में कांस्टेंट में ये करेंगे कि एक डिव बना लेंगे। तो मैं एक डिव बनाती हूँ और इस डिव को पहले क्लोज कर लेते हैं ताकि हम इसमें चीज़ों का एडिशन कर सकें। अ, अच्छा, इस डिव के अंदर मुझे क्या करना होगा, अच्छा यहाँ पे एक चीज़ और प्रॉब्लम है कि यहाँ पे आएगा रेफरेंस के बाद ब्रैकेट और ब्रैकेट में बनाऊंगी मैं ये डिव, ठीक है। अ, मुझे डिव कहाँ बनाना है, मुझे डिव बनाना है यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। यहाँ पे आ गया मेरा डिव और इसको जो है वो हम कंपाइल कर देंगे ताकि ये सिंपल डिव हो जाए। डिव हो गया। डिव के अंदर क्या करेंगे, डिव के अंदर हम वही सारी चीज़ें दोबारा से बताएंगे जो हम बताते आ रहे हैं। रेफरेंस किसके बराबर था, वो यहाँ पे रेफरेंस के बराबर था। इसके बाद अगली चीज़ मुझे क्या बतानी थी, क्लास नेम। क्लास नेम के अंदर हम ब्रैकेट्स में वैल्यूज देते हैं, ब्रैकेट्स में हम सी एन देंगे, देन हम यहाँ पे अपना ब्रैकेट लगाएंगे और इसके अंदर क्या देते हैं, इसके अंदर पैडिंग दे देते हैं सिक्स, पैडिंग टॉप से दे देते हैं ज़ीरो। दोनों चीज़ें देने के बाद आपने क्लास नेम देना है। क्लास नेम देने के बाद हमने सिंपल यहाँ पे तीन डॉट लगा के अपने प्रॉप्स को कॉल कर लेना है ताकि ये वाला सेक्शन जो है हमारा क्या हो, ये भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाए। तो यहाँ तक हमारा सारा सेक्शन कंप्लीट हो गया। एक बार हम जो है ना वो अपने कार्ड कंटेंट को डिस्प्ले करा लेते हैं और उसके बाद फॉर्मेटर से सिंपल काम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा फॉर्मेट कर लेंगे ताकि ये जो है ना हमारे पास, अ, यहाँ पे अच्छे तरीके से लिखा हुआ आ जाए। बाद में मुझे लास्ट में क्या करना होगा, सिर्फ थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी करनी होगी फूटर से रिलेटेड कार्ड में, क्योंकि फूटर भी आता है तो हम इसको थोड़ा सा फूटर से रिलेटेड सेट कर लेंगे। अब ये जो आपका कार्ड कंटेंट है इसका कोड भी मैं आपको यहाँ पे अलग से दिखा रही हूँ। अच्छा, फूटर में भी हम सेम इसी कोड को पूरा का पूरा फॉलो करेंगे, बस इसके अंदर हमें, अ, सिर्फ फूटर में क्या होता है, फूटर में आपने सिर्फ टेलविंड सी एस एस के अंदर थोड़ी सी चेंजेस करनी है, बाकी पूरा कोड सेम इसी तरीके से रहेगा। तो मैं एक एक लाइन यहाँ से कॉपी करती हूँ एंड कॉपी करके सिंपल जो है वो पेस्ट करते हुए आपको एडिट करके दिखाती हूँ। जैसे यहाँ पे हम कांस्टेंट में जाएंगे, ये कहला कहलाएगा अब कांस्टेंट फूटर। कांस्टेंट फूटर के अंदर हमने इसी तरीके से अपना एच टी एम एल का एलिमेंट रखना है, इसी तरीके से अपने डिव एलिमेंट रखने हैं, इसी तरीके से हमने अपनी क्लास नेम रखनी है, रेफरेंस रखना है और यहाँ तक हमारा जितना कोड है इसको हमने कॉपी करके पेस्ट कर लेना है, ठीक है। इस रेफरेंस के बाद हम क्या करेंगे, हमने क्लास नेम देनी है और हमने प्रॉप्स देने हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं इस वाले क्लास नेम को भी कॉपी करके पेस्ट कर रही हूँ, सिर्फ हमने यहाँ पे चेंजेस करनी है। तो आप पी टी पी सिक्स से पहले ऐसा करें कि लिख लें, क्या लिखें आप, इससे पहले फ्लेक्स लिख लें और हमारे जितने भी आइटम होंगे वो फूटर के अंदर भी सेंटर होंगे, बाकी जो चीज़ें हैं वो इसी तरीके से हमारे पास रहेंगी यहाँ पर। अब यहाँ पे हमारा फूटर का जो कोड होगा वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। फूटर के कोड में हमने लास्ट में इसको जो है वो कार्ड फूटर की तरह डिफाइन करना होगा और इसमें भी क्या होगा, हमने डिस्प्ले नेम देना होगा जो कि क्या कहलाएगा, जो कि कहलाएगा कार्ड फूटर। ये हमने अपने इनपुट में डिफाइन किए तो इसलिए हम इसको यहाँ पे डिफाइन करें। अब आखिरी काम करेंगे अपने कोड से रिलेटेड एक्सपोर्ट का यूज़ करेंगे एंड एक्सपोर्ट में यूज़ करते हुए किन किन को कॉल करेंगे, सबसे पहले कार्ड को कॉल करेंगे। इसके बाद कार्ड में हमें सबसे पहले हेडर लगाना होता है, आप एक एक करके सारी चीज़ें लगा सकते हैं, ठीक है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके बाद कार्ड में जाते हैं, कार्ड में आम, कार्ड का हमने हेडर लगा दिया, टाइटल लगा दिया, टाइटल के बाद कार्ड की डिस्क्रिप्शन लगा दी, डिस्क्रिप्शन के बाद कार्ड का हमने कंटेंट लगा दिया और कंटेंट के बाद हमने कार्ड का क्या चीज़ लगा दी, फूटर लगा दी। तो यहाँ तक हमारे जितने एलिमेंट होंगे वो सारे के सारे कंप्लीट हो जाएंगे। तो हमारा जितना भी यहाँ पे कोड था वो हमने कंप्लीट कर लिया। अच्छा, अभी H T M L elements attribute का जो है ना वो आपका एरर आ रहा होगा काफ़ी सारी जगहों पे, वो इसलिए आ रहा है कि हमने जो है वो यहाँ पे चीज़ें अपनी जो है वो यूटिलाइज तो की हैं, लेकिन जो है हमारे पास प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमारे कोड के अंदर अभी मैगा और बाकी फीचर जैसी चीज़ें जो हैं वो अवेलेबल नहीं है। तो आपने उसको जो है वो सबसे पहले यहाँ पे ठीक करना होगा। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ क्या है मेरे पास, मैंने जो है वो, अच्छा मैंने यहाँ पे लाइन नंबर 11 में आपने देखा होगा कि यहाँ पे पहले जो है वो अपनी कमांड दी थी एंड then class name दिया था। तो क्लास नेम का एक एरर आ रहा है जिसमें कह रहा है कि कॉमा एक्सपेक्टेड है, तो यहाँ आएगा कॉमा और ये एरर आपका चला जाएगा। अब जितना भी एरर है ना वो H T M L attribute से रिलेटेड है, क्यों? क्योंकि हमें ऐड करना होगा मेगा के अंदर ताकि जाके ये पूरी वर्किंग मेरे पास अच्छे तरीके से वर्क करे। तो आपने इसके लिए सिंपल यहाँ पे इसको डिफाइन कर लेना है। बाकी का कोड हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। मैं कोशिश कर रही हूँ जल्दी जल्दी सारे सेक्शंस कंप्लीट करा लूँ ताकि हम अपने वेबसाइट के लुक की तरफ आएँ और फिर हम जो है वो इसको क्रिएट करें। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी।